Hello friends, welcome to our own channel Dailystock. तो आज हम आपको लिबास कंज्यूमर प्रोडक्ट के बारे में शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। तो सबसे पहले आपको Libas consumer products, Libas designs limited इस कंपनी के बारे में बताते हैं कि कंपनी काम क्या करती है। तो बेसिकली ये एक इंडिया बेस्ड कंपनी है जहाँ पे ये जो फैब्रिक्स होते हैं उसको गारमेंट में कन्वर्ट करती है। तो बहुत टाइप्स के कपड़े ये कंपनी बनाती है, जैसे कि अगर आप बॉयज़ में देखें तो, अ, इंडियन एथनिक वियर हो जाते हैं, उसके बाद बिजनेस सूट्स होते हैं, और गर्ल्स में भी एथनिक वियर होते हैं, लहंगा होते हैं, बहुत सारी ऐसे, अ, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होती है। तो ये सारी चीज़ें ये कंपनी बनाती है और एकदम कस्टमाइजेशन प्रोडक्ट ये कंपनी बनाती है। अब यहाँ पर बात करते हैं कंपनी डेटा का। तो मार्केट कैप है 52.74 करोड़, तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है जिसका इंडस्ट्री का पी अगर आप देखें तो 55.14 है और कंपनी का पी है 8.45 दिया हुआ है। तो ये आपको इंडस्ट्री के पी से कम प्राइस पे मिल रहा है और बुक प्राइस भी अगर आप देखें तो 1.40 टाइम्स पे आपको ये शेयर मिल रहा है। क्योंकि अभी अगर आप देखें तो एक महीने में इसका शेयर बहुत ज़्यादा गिर गया है, तो इसकी बुक प्राइस भी अगर आप देखें तो यहाँ पर कम हो गई है, तो अभी आपको कम रेट्स में मिल रहा है। डिलीवरेबल परसेंटेज देखें अगर आज का तो 99.54, मतलब इतनी डिलीवरी इस शेयर की उठाई गई है। इसका बीटा है 0.45, मतलब कि अगर मार्केट 1% ऊपर जाता है तो इसका शेयर प्राइस 0.45 के बीटा से ऊपर आएगा। अब यहाँ पर बात करते हैं फाइनेंशियल ट्रेंड की। तो जैसे कि 2018 से 2021 तक यहाँ पर डेटा दिया हुआ है। 2018 से 2020 तक अगर आप देखें तो हर साल कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है। 44 करोड़ 82 लाख का कंपनी ने रेवेन्यू अर्न किया था इन 2018। 2019 में 63 करोड़ 35 लाख का रेवेन्यू अर्न किया था। 2020 में 66 करोड़ 86 लाख का कंपनी ने रेवेन्यू अर्न किया। अब यहाँ पर प्रॉफिट्स अगर आप देखें तो 2 करोड़ 91 लाख था। 2021-19 में 5 करोड़ 71 लाख यहाँ पर कंपनी ने रेवेन्यू अच्छा खासा कंपनी ने लाइक अर्न किया था। लेकिन 2020 में देखें तो कंपनी का जो रेवेन्यू है वो इतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है, लेकिन जो रॉ मटेरियल की कॉस्ट होती है, जो अदर एक्सपेंसेस होते हैं, वो तो कंपनी के हर साल बढ़ते हैं, क्योंकि महंगाई जैसे बढ़ रही है तो उस हिसाब से कॉस्ट भी बढ़ती है चीज़ों की। तो उस वजह से यहाँ पर कंपनी का जो प्रॉफिट है वो थोड़ा सा डिक्रीज हो गया, 4 करोड़ 83 लाख हुआ।
2021 की बात करें तो 66 करोड़ से कंपनी का जो रेवेन्यू है, मतलब कि सेल्स, वो 54 करोड़ 62 लाख पे आ गया है। तो यहाँ पर अब कंपनी को हो गया 1 करोड़ 16 लाख का लॉस। तो, तो ये कंपनी की फाइनेंशियल ट्रेंड है। जब 2021 में कंपनी ने थोड़ा सा कम रेवेन्यू किया, तो अब इसका मतलब ये नहीं है कि कंपनी अच्छी नहीं है, होता है हर कंपनी में कभी सेल्स कम होती है, कभी ज़्यादा होती है। शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर के पास है 45.3% का स्टेक और पब्लिक के पास है 54.7% का स्टेक। लेकिन अगर बात करें तो प्रमोटर्स ने यहाँ पर 4% का स्टेक पिछले क्वार्टर से इस क्वार्टर में अगर आप कंपेयर करें तो 4% का स्टेक, अ, प्रमोटर ने सेल किया है, मतलब डिक्रीज किया है। तो ये एक नेगेटिव चीज़ है कि प्रमोटर ने अपना स्टेक निकाला है। और एट द एंड कोई, अ, domestic investors, foreign investors, mutual funds, इन सब ने एंट्री नहीं ली है। एट द एंड जो रिटेल इन्वेस्टर्स है उन्होंने ही एंट्री ली है, मतलब वो ही अपना स्टेक बढ़ाए जा रहे हैं। रेवेन्यू स्टेटमेंट की बात करते हैं तो दिसंबर में कंपनी का सेल्स था 10 करोड़, मार्च में 26 करोड़ एंड जून में 12 करोड़। तो ये कंपनी का सेल्स है। और नेट प्रॉफिट की बात करें तो हर क्वार्टर में कंपनी ने 1 करोड़, 1 करोड़ और 1 करोड़ अर्न किया है। जिस हिसाब से कंपनी की सेल्स हो रही है उस हिसाब से कंपनी का जो प्रॉफिट है वो इतना ही होगा। तो यहाँ पर रेवेन्यू स्टेटमेंट भी इतना अट्रैक्टिव नहीं लग रहा है। 2021 में कंपनी को जो आई I mean mean, जो 2021 अगर आप ओवरऑल देखें तो उस टाइम कंपनी को लॉस हुआ था, तब कंपनी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया था। लेकिन 2021 के बाद जो जून क्वार्टर है उसमें भी कंपनी ने अच्छा परफॉर्म नहीं किया है। तो हो सकता है 2022 के जो क्वार्टर्स होंगे, आई मीन 2022 के जो रिजल्ट्स होंगे उसमें भी शायद आपको अच्छा रेवेन्यू नहीं देखने को मिले। रिटर्न रेशोज की बात करते हैं तो 2018 में 12.75% का जो आरओई था वो 2020 में, 2018 में जो इतना था वो 2020 में 11.19 का हो गया है। रिटर्न ऑन इक्विटी मतलब जो शेयर होल्डर्स जो पैसा लगाते हैं कंपनी पे, उस पैसों से कंपनी कैसा काम करती है और रिटर्न देती है, तो वहाँ पे वो काम अच्छा नहीं हो पा रहा है, लाइक प्रॉफिट्स इतना नहीं आया है, तो यहाँ पर, अ, कंपनी का जो रिटर्न ऑन इक्विटी वो डिक्रीज हो रहा है। सेम विद आरओसी जो 24.36% था वो आज 16.12% का हो गया। ये मार्च 2020 का डेटा है, 21 का डेटा अवेलेबल नहीं है। तो यहाँ पर ये चीज़ जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है वो भी यहाँ पर डिक्रीज हो रहा है।
मतलब कैपिटल की कैपिटल है उस पर कंपनी कैसा काम करती है और रिटर्न देती है। रिटर्न ऑन एसेट्स की बात करें तो वो भी 6.10 परसेंट से 6.88 परसेंट, जो 2019 में 10.93 था वो भी 6.88 परसेंट पे आ गया है। मतलब एसेट्स में कितना रिटर्न मिल रहा है कंपनी के एसेट्स में, तो रिटर्न रेशियोज ओवरऑल अच्छे नहीं है कंपनी के। बात करते हैं लेवरेज रेशियो की, तो यहाँ पर जो डेट इंक्रीज किया था 0.53 से 0.56, 2020 में यहाँ पर डिक्रीज हुआ है 0.42, तो ये एक अच्छी चीज़ है। और उसी के साथ जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वो यहाँ पर डिक्रीज होता नज़र आ रहा है। तीन साल का देखें तो सबसे कम 2020 में, मतलब जो इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी है वो 2019 के कंपेरिजन में अच्छी नहीं है, मतलब डिक्रीज हो रही है, तो it's not a good sign. तो ये भी एक नेगेटिव पॉइंट है। कंपनी के रिटर्न रेशोज भी अच्छे नहीं है, तो वो भी एक नेगेटिव पॉइंट है। तो फंडामेंटली कंपनी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं लग रही है because of the revenue and profits. तो यहाँ पर कंपनी का जैसे ही रेवेन्यू और प्रॉफिट्स डिक्रीज होता है तो फंडामेंटल भी कंपनी अच्छी नहीं लगती है। और पिछले साल ऐसा था, लेकिन इस क्वार्टर में भी लाइक अभी भी कंपनी ऐसा ही परफॉर्म कर रही है और उनके साथ प्रमोटर्स भी अपना जो होल्डिंग्स है वो डिक्रीज कर रहे हैं, तो ये भी एक अच्छा पॉइंट नहीं है। अब इंपॉर्टेंट चीज़ अब आपको बताते हैं कि मार्केट प्राइस है five year high one twenty seven point twenty, currently ये ट्वेंटी नाइन पॉइंट ट्वेंटी पे ट्रेड कर रहा है। आज के दिन ये nine point ninety three percent up था, टू पॉइंट सेवेंटी रुपीज़। लेकिन ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कि अगर आप पिछले महीने का अगर आप देखें तो पिछले महीने में इस कंपनी के जो शेयर प्राइसेस है वो 46% से गिराया गया है। और जबकि पिछले वीक की बात करें ओवरऑल अगर आप पिछले मंथ की बात करें तो 46% नहीं 55%, और अगर सिर्फ आप वन वीक की बात करें, जस्ट पिछले वीक की बात, तो 46% एक ही वीक में इस कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो गिराया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि जो शेयर पचपन रुपए का था वो आज आपको लाइक बाईस रुपये इक्कीस रुपए पे मिल रहा था। तो ये कितनी बड़ी बात है, जिन लोगों ने उस टाइम पे लिया होगा तो आज तो वो और ज़्यादा शेयर्स लिए होंगे, तो आप समझ सकते हैं कि उनकी क्या आज आ, हालत रही होगी। तो आ, अब ये फिर से शेयर को बढ़ाया जा रहा है, तो ये एक रिस्क आप ले सकते हो कि शायद इस शेयर को फिर से तीस रुपये या चालीस रुपये तक ले जा सके, तो आप वहाँ पे ये प्रॉफिट मतलब अच्छा खासा मुनाफा आप वहाँ पे कर सकते हो। तो ये और बाकी अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से अगर आप देखें तो ये शेयर मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी अभी, क्योंकि जिस हिसाब से कंपनी के जो शेयर प्राइस को ऊपर और नीचे ले जाया जा रहा है वो बहुत बड़ी बात होती है, उसमें बहुत सारे जो रिटेल इन्वेस्टर्स हैं वो यहाँ पर फंस जाते हैं। तो मैं आपको स्विंग ट्रेडिंग के लिए आप अपने हिसाब से थोड़ा-थोड़ा कर सकते हैं, लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.